नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ एक वृक्ष जो बड़ा ही चमत्कारिक, बड़ा ही गुणकारी और बहुत ही औषधि गुणों से परिपूर्ण होता है। देख लीजिए और इसको पहचान लीजिए दोस्तों, सभी लोग जानते पहचानते हैं इस वृक्ष के बारे में, बहुत ज़्यादा डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके फूल को देख के ही लोग इसको पहचान जाते हैं। इसके वृक्ष में देख लीजिए, इसके इस तरह से वृक्ष होते हैं, इसके वृक्ष को देख के भी लोग जान जाते हैं, पहचान जाते हैं। तो कोई बहुत यह आ, बहुत ही रेयर वृक्ष नहीं है, हर जगह आसानी से मिलने वाला वृक्ष होता है। कहीं भी आप देखेंगे सड़कों के किनारे, जंगलों में, बाग बगीचों में लोग यानी कि इसको लगाते भी हैं, अपने बगीचे में लगाते हैं, अपने खेत खलिहान में लगाते भी हैं। दोस्तों, इस वृक्ष को बड़ा ही दिव्य, बड़ा ही पवित्र यह है, बहुत ही आयुर्वेदिक गुणों से भरा हुआ यह पेड़ पौधा, यह वृक्ष होता है दोस्तों। तो आप देख लीजिए इसमें जो फूल होते हैं, जो यह दोस्तों वृक्ष है सेमल का, और इसमें सेमल के फूल देख लीजिए कितने सुंदर सुंदर से लगे होते हैं दोस्तों। इसके पहले मैंने आपको लिए वीडियो बनाया जो कि मैंने बताया था कि वो नारंगी कलर के थे, जो ये आप प्योर लाल कलर के सेमल के फूल देख रहे हैं, और इसके पहले मैंने जो वीडियो बनाई थी वह नारंगी कलर वाले सेमल के फूल थे। तो मैंने दोस्तों वीडियो में बात की थी आपसे कि मैंने लाल कलर वाले अगर फूल मिलेंगे, सेमल के लाल कलर वाले फूल मिलेंगे तो उसके फ़ायदे के बारे में ज़रूर आपसे बताऊंगा। तो देखिए ये मिला हुआ है, मिल गया, तो इसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद जानकारी होने वाली है दोस्तों। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना दोस्तों। आप एक लाइक करते हैं तो मुझे खुशी होती है, और जब मुझे खुशी होती है तो आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का मन करने लगता है। आपके लाइक करने से कोई पैसे वैसे नहीं मिलते हैं दोस्तों। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल में इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमसे जुड़ जाएं, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के आऊँ, वीडियो बनाऊँ, तो आप तक वो आसानी से पहुँच सके। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है दोस्तों, कोई पैसा नहीं लगता सब्सक्राइब करने में। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आप लोगों को बताते हैं कि इस सेमल के फूल जो अद्भुत गुण और फायदे हैं। सेमल का फूल जैसे ही सेमल के वृक्ष में आता है और जो इस फूल के बारे में जानता है, इसके फायदे के बारे में जानता है, वह खुशी से झूम उठता है। क्योंकि दोस्तों यह सेमल के फूल बार बार नहीं मिलते, इसी समय मिलते हैं, बसंत के समय में मिलते हैं। यानी कि ये जब आप फरवरी और मार्च में इसके फूल देखने को मिलते हैं, और ये वर्ष में एक ही बार आपको यह फूल दिखेगा दोस्तों। तो इसीलिए इसको जो जानते हैं इसका इंतज़ार करते रहते हैं और कब इसमें फूल लगे कि इसको तोड़ करके हम इसका फ़ायदा ले सकें, ऐसा इंतज़ार करते रहते हैं। तो दोस्तों मैं भी आज इसके फूल को तोड़ करके यहाँ से ले जाऊंगा और इसका फ़ायदा उठाऊंगा। और दोस्तों आप भी इसके बारे में जान लीजिए और इसके फ़ायदे उठा लीजिए दोस्तों। इसके फूल जो है औषधि गुणों की खान है। इसमें औषधि गुण दोस्तों कूट कूट कर भरा हुआ है।
कहीं भी दोस्तों, मैं बता रहा हूँ, कहीं भी अगर आपको सेमल के फूल दिख जाए ना तो तोड़ करके रख लीजिए, बिल्कुल मत छोड़िए इसको। और इसको घर ले आइए और इसके फूलों को छोटे छोटे टुकड़े करके उसे अच्छे से तरीके से सुखा करके, साफ करके उसे रख सकते हैं और बाद में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको तुरंत ताज़ा प्रयोग करना है। इसकी सब्जी भी बनती है। तो दोस्तों, अगर आप इसका सब्जी बनाना चाहते हैं तो क्या करें, इसकी जो फूल देख रहे हैं, फूल के जो ऊपर का जो इसके दल बने हैं, जो इसके फलक बने हैं, इसको निकाल दीजिए, इसकी पंखुड़ियों को निकाल दीजिए और इसके बीच में जो ये जो रेशे देख रहे हैं, इसको भी निकाल देना है बीच वाला। इसका जहाँ से पंखुड़ी निकलती है उस पीछे वाले हिस्से को ले लेना है और इसी की सब्ज़ी बना के खाते हैं। बड़ी ही पावरफुल, बड़ी ही टेस्टी बनती है दोस्तों और बहुत ही ज़बरदस्त औषधि गुणों से भरपूर परिपूर्ण होती है इसकी सब्ज़ी। आप चाहे तो सेमल की सब्ज़ी का वीडियो सर्च करके आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, बहुत सारे लोगों ने बना रखा है जो सब्ज़ी के बारे में, जो किचन के बारे में जानकारी देते हैं। सेमल की सब्ज़ी के बारे में बता रखे हैं, इसके अचार भी बनाए जाते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसके नीचे वाले हिस्से का सब्ज़ी बनता है दोस्तों। सब्ज़ी बनाना है तो इसको पानी में उबाल करके फिर जैसे आप सब्ज़ी बनाते हैं उस तरह से सब्ज़ी इसकी बना सकते हैं। और दोस्तों, इसकी जो कली होती है उस कली की भी सब्ज़ी बनाई जाती है। जब पूरा पूरा फूल खिला नहीं होता, ऊपर के जो इसके खोल होते हैं कली वाले, उसी की सब्ज़ी बनाई जाती है दोस्तों। तो इस तरह दोनों तरीके से सब्ज़ी बनती है। तो दोस्तों, सेमल की सब्ज़ी खाने से जो फ़ायदे होते हैं उस फ़ायदे को सुन लीजिए। अगर आप इसकी सब्ज़ी खाते हैं तो आपकी पाचन शक्ति कभी भी कमज़ोर नहीं होगी। अगर आप सेमल के फूल खाते हैं तो कब्ज़ की समस्या कभी भी नहीं रहेगी, पेट पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगा। और दोस्तों, आपका खून एकदम पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगा, चेहरे में लालिमा आएगी, चेहरा निखर जाएगा, आँखों में चमक बढ़ जाती है। गर्मी के मौसम में भी आपका चेहरा खिला खिला बिल्कुल निखारयुक्त हो जाएगा। सेमल की सब्जी खाने से कैंसर जैसे खतरनाक बीमारियों से बचाव होता है। सेमल के फूल की सब्जी माइग्रेन के रोगियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। सेमल की सब्जी खाने से दोस्तों महिलाओं में जो रक्त प्रदर या श्वेत प्रदर जितने भी प्रदर होते हैं उनके शरीर में सारे प्रदर ठीक होते हैं। तो दोस्तों, ये तो सब्जी खाने के लाजवाब फ़ायदे हैं। अब दोस्तों, मैं इनके फूलों के जो औषधि प्रयोग होते हैं वह प्रयोग बता देता हूँ। सेमल के फूल को तोड़ करके और उसको छोटे छोटे काट करके सुखा करके ऐसे ही पाउडर बना के रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत पड़े उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जिसको भी मूत्र की समस्या हो, यानी कि पेशाब में जलन हो, पेशाब में मूत्राशय में इन्फेक्शन हो, या फिर मूत्र रुक रुक के आता हो, या फिर किडनी में स्टोन हो, किडनी में स्टोन हो या फिर किडनी में कोई इन्फेक्शन हो, तो आपको करना क्या है, एक चम्मच सेमल के फूल का पाउडर लें और उसमें एक चम्मच मिश्री मिलाएं और इसको रोज़ाना आप खाली पेट दिन में एक बार पानी के साथ सेवन करें। तो अगर आप ऐसा करते हैं दोस्तों ना तो यकीन माने आपकी पथरी पंद्रह दिन के अंदर बिल्कुल तोड़ तोड़ के निकाल देगा और मूत्राशय से जुड़ी, मूत्र से जुड़ी कोई समस्या हो, उसमें बहुत ही बढ़िया लाभ करता है दोस्तों। एक से दो महीने तक लगातार इस्तेमाल करने से आपके मूत्र से रिलेटेड कोई भी समस्या है, वह दूर हो जाती है। तो यह बहुत ही फ़ायदा करता है मूत्राशय के से जुड़ी समस्याओं के लिए, किडनी से जुड़ी समस्याओं में। जिस माताओं बहनों को सफ़ेद पानी या फिर ओवर ब्लीडिंग की, ओवर ब्लीडिंग की समस्या होती है, ज़्यादा रक्त बहता है मासिक धर्म के दौरान या फिर मासिक धर्म के दौरान बहुत ही कष्टमय पीड़ा होती है तो इनको दूर करने के लिए आप तो इस सेमल के फूलों का पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच उसमें मिश्री मिला करके रोज़ाना ये पानी के साथ अगर महिलाएँ लेती हैं तो उनका भयानक से भयानक प्रदर रोग ठीक होता है। और जिन माताओं बहनों को स्तन में दूध नहीं आता है तो उनको भी सेमल के फूलों की सब्ज़ी खानी चाहिए। साथ में पाँच ग्राम सतावर एक गिलास दूध में डाल करके रात को सोते समय पीना चाहिए। इससे दूध की कमी दूर होती है माताओं बहनों में। महिलाओं की हर प्रकार की कमजोरी को दूर करने के लिए तो इस सेमल के फूल के जो ऑप्शन है, मेरे ख्याल से गर्मी में ऐसा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। जो भी महिला इस सेमल के फूल को गर्मी के मौसम में चाहे इसका आप तो चाहे इसको ऐसे ही पानी से धो करके अच्छे से इसके फूलों को चबा के खा जाएँ या फिर सब्ज़ी बना के खा जाएँ या फिर इसका पाउडर करके रख लें और उसको इस्तेमाल करें। बहुत ही हर जो भी महिलाओं से रिलेटेड समस्या होती है सब दूर हो जाती है दोस्तों। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही बेनिफिशियल है औषधि है सेमल के फूल। महिलाओं के बाल काले होने लगते हैं, महिलाओं के चेहरे में निखार आता है, उनका यौवन बरकरार रहता है, क्योंकि इसके सेवन करने से महिलाओं में तेज़ी से खून बढ़ने लगता है। इसी तरीके से पुरुष भाई लोग भी इस इसके पाउडर का सेवन प्रतिदिन करें तो उसे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो पुरुषों को इसका सेवन कैसे करना है? सेमल के फूल का एक चम्मच पाउडर और उसमें एक चम्मच मिश्री और लगभग 200 ग्राम दूध मिला करके सभी को घोल करके और उसमें कम से कम दो ग्राम उसमें अश्वगंधा मिला करके और दो ग्राम सफ़ेद मुसरी मिला करके अगर इन सभी का एक घोल बना करके अगर वह सेवन करता है दिन में एक बार, लगभग एक दो माह तक लगातार अगर पीता है तो निश्चित रूप से उसकी मर्दाना कमजोरी खत्म होती है, सप्त धातुओं की पुष्टि होती है, हष्ट पुष्ट बनने लगता है और वीर्य इतना अधिक गाढ़ा और साफ हो जाता है और शुद्ध होता है, जिससे उसको यौवन से जुड़ी जो भी समस्या होती है वह दूर हो जाती है।
तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जो भी इस बसंत ऋतु में सेमल के फूलों का प्रयोग करता है, सेवन करता है, चाहे सब्जी के रूप में या फिर इसके फूलों के रसों को निकाल करके या फिर इसके सुखा के पाउडर बना के, वह हमेशा मर्द ही बन कर के जीता है। और महिलाएं अगर इसको खाती हैं तो अप्सरा की जैसी यौवन से भरी हुई रहती हैं। तो दोस्तों, इस तरह से फूलों के सेवन के फ़ायदे होते हैं। हमारे शरीर के हर एक अंग को नौजवान बना के रखते हैं और हमारी शरीर हमें दीर्घायु बना के रखते हैं। तो इसलिए दोस्तों, आप आज ही से इस फूल के सेवन का प्रयोग शुरू कर दीजिए और हमेशा तंदुरुस्त, सेहतमंद और फुर्तीला बन कर के जिएं और खुशी से रहें, सेहतमंद रहें। ओके दोस्तों, तो यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से और जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें दोस्तों, और अपने दोस्तों संग भी शेयर करें। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।